दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम आप सभी के साथ में अपनी class 7 history सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर 6 को स्टार्ट करेंगे, जो कि है town traders and the craftpersons. कि जो आपके टाउन्स थे, जो आपके व्यापारी लोग थे और जो आपके यहाँ पे हस्तकला के जो आपके यहाँ पे स्किल लोग थे, वो कैसे कुछ यहाँ पे सीन उनके साथ में रहता था और कैसा कुछ वो यहाँ पे काम करते थे। चलो फटाफट से इस बात को यहाँ पे जान लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको बताता है what would a traveller visiting a medieval town expect to find. कि भाई यहाँ पे कोई भी यात्री अगर मानो आपके मेडाइवल टाउन की तरफ यहाँ पे जाता था या फिर जो वहाँ पे उस टाइम पे ट्रैवल करता था, वो क्या चाहता था कि उसको यहाँ पे क्या चीज़ देखने को मिले उस शहर के अंदर। This would depend on, this would depend on what kind of town it was, a temple town, an administrative center, a commerce town or a port town, to name just some possibilities. अब यहाँ पे आप सभी को बताता है कि भाई सबसे पहले हमारे लिए इस बात को जान लेना ज़रूरी होगा, इस बात को जानने से पहले कि भाई वो आखिर किस तरह के यहाँ के, यहाँ के टाउन को विजिट कर रहा था। आई मीन कि वो आपका टेम्पल टाउन था या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर था या फिर कॉमर्शियल टाउन था या फिर आपका कोई पोर्ट वगैरह था, ठीक है। In fact many towns combined several functions, they were administrative centres, temple towns as well as the centre of the commercial activity and the craft production. अब यहाँ पे बताता है बाकी अगर हम आपको बताएं कि यहाँ पे बहुत सारे टाउन्स ऐसे थे जिनके अंदर सारी चीज़ें मिक्स होती थी, जैसे कि वो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव भी यहाँ पे होता था, साथ में आपका टेम्पल टाउन भी होता था और साथ, साथ में आपकी जो कमर्शियल एक्टिविटी होती है और जो आपकी क्राफ्ट वगैरह की बनाई होती है वो भी वहाँ पे होती थी, ठीक है। बाकी यार चलो हम आपको एक बार इस मैप को थोड़ा जूम करके बता दें हैं कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट टाउन के बारे में जो वहाँ पे उस टाइम पे आपके थे सेंट्रल इंडिया के और साथ में जो आपके साउथ इंडिया है उन दोनों के बारे में, ठीक है। तो एक बार चलो इसको फटाफट से गाइज यहाँ पे डिस्कस कर ले। सो माय फ्रेंड्स ये रहा आपका मैप, यहाँ पे आपको शो कर रहा है जो आपका मसूलीपत्तनम है, हम्पी है, सूरत है, उसके बाद ये वृंदावन हो गया, ये आपका पुष्कर हो गया, ये अजमेर हो गया, ये मुर्शिदाबाद हो गया, ये कलकत्ता हो गया आपका, ये बे-, बिदाई हो गया, ये हो गया आपका गोलकांडा हो गया, साथ में गाइज ये हो गया तिरु-, तिरुपति हो गया आपका, यहाँ पे नीचे मद्रास भी है, फिर महाबलीपुरम भी है, फिर तंजावुर है, उरायूर है, मदुरई है आपका। और गाइज यहाँ पे और भी बहुत सारे आपके यहाँ पे देख सकते हैं टाउन्स दे रखे हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, तो आप यहाँ पे सभी को यहाँ पे स्टडी कर सकते हैं, इस पूरे मैप को आप यहाँ पे याद रख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। तो बाकी चलो यार हम आगे बात कर लेते हैं। बाकी जो नॉर्थ है वहाँ पे सबसे ऊपर जो आपका टाउन था वो कौन सा था, यहाँ पे काबुल था। बाकी यार चलो एक बार अब आगे बात कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यार अब हम डिस्कस करेंगे हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर्स के बारे में। सबसे पहले तो कहता है you read about the Chola dynasty in the chapter 2, let's travel in our imagination to the Thanjavur, the capital city of the Chola as it was a thousand year ago. अब यहाँ पे आप सभी को बताता है कि भाई आपने जो आपकी चोला डायनेस्टी थी उसके बारे में जरूर स्टडी किया होगा आपकी चैप्टर नंबर 2 के अंदर, ठीक है। तो चलो अब एक काम करते हैं, हम इमेजिन करते हैं और अपनी इमेजिनेशन के अंदर चलते हैं। कहाँ पे चलते हैं, तंजावुर टाउन के अंदर काफ़ी साल पहले चलती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कहते हैं the perennial river Kaveri flow near the beautiful town की भाई यहाँ पे जो आपके सबसे खूबसूरत शहर था इसके अंदर से आपको पता है आपकी कौन सी नदी जाती है, कावेरी नदी, और यहाँ पे कावेरी नदी का आपका डेल्टा भी बनता है, ठीक है।
On hears the bells of the Raja Rajeshwara temple built by the king Raja Raj Chola, the town's peoples are all praised for their architect Kanjarmala Raja Raj Perunchacha, who was proudly carved his name on the temple wall. अब यहाँ पे आप सभी को बताता है एक बात को कि भाई आपको पता है कि यहाँ पे आपका कौन सा मंदिर बना है, राजा राजेश्वरा टेम्पल बनाया गया है जो कि आपके राजा राज चोला ने बनवाया था, ठीक है। तो जब भी उसकी यहाँ पे घंटी बजती है तो भाई यहाँ के जो इसके आसपास के लोग रहते हैं, आई मीन मानो यहाँ पे आपका मंदिर है तो जो उसके आसपास यहाँ पे लोगों के घर हैं, आई मीन पूरे एरिया में जो भी लोग रहते हैं उन सभी को खुशी मिलती है और वो सभी याद करते हैं कि भाई ये वही मंदिर है जो कि हमारे राजा ने बनवाया था और उसका नाम यहाँ पे इस मंदिर की दीवारों पर भी लिखा हुआ है बहुत ब्यूटीफुल अक्षरों के अंदर, ठीक है। अब कहता है inside in this is a massive Shiva लिंग, और इसके अंदर एक बहुत बड़ा आपका एक शिव का लिंग भी यहाँ पे हमें देखने को मिलता है, ठीक है। Beside the temples there are the places with the mandapas and the pavilions. अब यहाँ पे कहते हैं कि भाई जो आपका मंदिर था ना उसके साथ साथ में हमने यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को देखा है, जैसे कि भाई आपकी मतलब कि यहाँ पे जो आपके मंडप वगैरह हो गए जहाँ पे लोग आपके इकट्ठा होते थे उनको हम पेविलियंस भी यहाँ पे कह देते हैं। Kings hold court in these mandapas issuing order to their subordinates, these are called the barracks for the army. अब यहाँ पे कहता है कि भाई जो आपके मंडप्स वगैरह यहाँ पे होते थे, यहाँ पे किंग क्या करते थे अपने कोर्ट्स को, यानी कि जो भाई वहाँ पे सज़ा सुनानी है या फिर जस्टिस देना है, उन सभी कोर्ट्स को होल्ड करते थे और जो आपकी आर्मी के लोग होते थे उनकी बैरिकेड्स भी यहाँ पे बनाई जाती थी, ठीक है। Why would you think people regret Thanjavur as a great city, regard Thanjavur as a great city और ग्रेट टाउन। अब आप एक बात को और सोचो कि जो आपका तंजावुर मैंने आपको अभी भी पीछे मैप के अंदर बताया था कि भाई वो आपका एक बहुत अच्छा और ग्रेट टाउन क्यों था, लोग ऐसा क्यों सोचते थे, एक बार उसके बारे में आप थोड़ी बहुत यहाँ पे सोच लीजिए, ठीक है। बाकी हम अब आगे कंटिन्यू करते हैं। अब कहते हैं the town is bustling with the market selling grain, spices, clothes and jewellery. Water supply for the town come from the wells and the tanks. The Salaiya weavers of the Thanjavur and the nearby towns of the Uraiyur are busy producing clothes for the flag to be used in the temple festival. Fine cottons for the king and the nobility and the coarse cotton of the masses. अब यहाँ पे आप सभी को बताते हैं कि भाई जो ये शहर था ना भाई, यहाँ पे आपके सारा टाइम भीड़ भाड़ यानी कि लोगों का आना जाना लगा रहता था और जो मार्केट थी वो हमेशा फुल रहती थी आपकी ग्रेन्स के साथ में, मसालों के साथ में, कपड़ों के साथ में और ज्वेलरी के साथ में, ठीक है। अब यहाँ पे कहता था कि भाई जो भी आपके पानी की सप्लाई यहाँ पे इस टाउन के अंदर होती थी वो बेसिकली आपके कहाँ से आता था पानी, या तो आपका कुओं से आता था या फिर यहाँ पे टैंक से आपका पानी आता था, ठीक है। अब कहते हैं कि जो आपके यहाँ पे सलैया वीवर्स होते थे, यानी कि जो आपके सलैया के साथ में यहाँ पे काम करते थे तंजावुर की या फिर उरायूर की हम बात करें तो वो हमेशा बिजी रहते थे अपने कपड़ों को बुनने में, क्योंकि उनको कपड़े बनाने होते थे। यहाँ पे जो मंदिर होता है उसके फ्लैग से रिलेटेड, यहाँ पे जो हमारे पूजा के लिए कपड़े होते हैं उनसे रिलेटेड, जो आपका राजा होता है उसके नोबल होते हैं उनसे रिलेटेड बहुत अच्छे अच्छे कपड़े उनको बनाने होते थे। साथ में आम पब्लिक के लिए भी वो लोग यहाँ पे कपड़े बनाते थे, ठीक है। अब कहते हैं some distance away at the Savai Malai, the Satpatis और the sculptors are making exquisite bronze idols and a tall ornament bell metal lamps. अब यहाँ पे बताते हैं कुछ ही दूरी पर आपके जो यहाँ पे सवा मालाई रहते थे, जो क्या करते थे आपके यहाँ पे आपके जो ब्रॉन्ज रहते हैं उसके स्कल्पचर्स वगैरह या आपकी मूर्तियाँ वगैरह हो गई, घंटी वगैरह हो गई मंदिर के लिए, ये सारी चीज़ें वो लोग यहाँ पे बनाते थे, ठीक है। अब यार हम स्टडी करते हैं हमारे टेम्पल टाउन्स के बारे में एंड जो पिलग्रिमेज आपके सेंटर रहते हैं उनके बारे में। तो जो आपके टेम्पल टाउन होते हैं उसके बारे में आप बेसिकली इस वर्ड से समझ सकते हैं कि वहाँ पे आपका मंदिर जो होगा वो सबसे मेन रहने वाला है, ठीक है। तो कहता है Thanjavur is also an example of the temple town, कि जो आपका तंजावुर था वो आपका एक टेम्पल टाउन के नाम से भी यहाँ पे, आई मीन टेम्पल टाउन भी उसको जाना जाता है, ठीक है। Temple towns represent a very important patterns of the urbanizations, the process by which cities develop. अब यहाँ पे बताते हैं कि जो आपके टेम्पल टाउन होती हैं ये हमें सबसे अच्छा आपका पैटर्न शो करते हैं अर्बनाइजेशंस का, और बताते हैं कि पूरे पूरे जो शहर हैं वो इसी के आसपास यहाँ पे आपके बस जाती है, ठीक है। कहता है temples were often central to the economy and society. जो आपके टेम्पल होते हैं ये आपके सेंटर होते हैं, किसका होते हैं, आपकी इकोनॉमी का और आपकी सोसाइटी का। अब कहता है rulers build temples to demonstrate their devotions to the various deity, कि जितने भी आपके यहाँ पे राजा होते हैं वो अपने मंदिरों को बहुत अच्छा इसलिए बनाते हैं क्योंकि वो ये चीज़ दिखाना चाहते हैं कि भाई जो हमारा भगवान है उसके साथ में हमारे कैसे रिलेशन है, हम बहुत अच्छे उसके यहाँ पे भगत हैं और सबसे बड़े भगत यार हम ही हैं, ठीक है। They also endowed temples with grants of land and money to carry out elaborate rituals, feed pilgrims and priest and celebrate festivals. अब यहाँ पे आप सभी को बताते हैं कि भाई ये जो सारे लोग थे ना, ये सारे लोग भाई वहाँ पे जो मंदिर था उसको भूमि भूमि दान में देते थे कि भाई जिससे क्या हो इसके ऊपर यहाँ पे खेती की जा सके, जो भी इसकी पैदावार आए वो मंदिर के कामों में यहाँ पे लगाई जाए, और जो भी यहाँ पे यात्री आते हैं बहुत दूर दूर से उनको खाना खिलाने के काम आए, और यहाँ पे जो आपके ब्राह्मण लोग थे भाई वो इसको एक फेस्टिवल की तरह सेलिब्रेट करते थे। अब कहता है pilgrims who flocked to the temples also made donations, और जो भी यहाँ पे यात्री दूर दूर से आते थे वो यहाँ पे मंदिरों में बहुत बड़ा बड़ा दान करके जाते थे, ठीक है। बाकी चलो यार हम आगे स्टडी करते हैं हमारी bronze bells, metal and the lost wax की जो टेक्निक थी उसके बारे में। तो यार चलो एक बार इनको भी यहाँ पे जान लेते हैं, ये भी हमारे लिए थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे रह जाती। तो अब कहता है bronze is an alloy containing copper and tin, bell contains a greater proportion of the tin that other kinds of bronze, this produce a bell ring sound. अब यहाँ पे बताते हैं आप सभी को कि भाई जो आपका ब्रॉन्ज होता है वो आपको किससे मिलके बनता है, वो बनता है आपके यहाँ पे कॉपर प्लस में जो आपका टिन रहता है, इन दोनों के मिलाप से। अब जो बताता है कि जो आपका ब्रॉन्ज बनाने में जो ब्रॉन्ज की आपकी बेल बनती है जो मंदिर की, उसमें आपके टिन की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रहती है, जिससे क्या हो पाता है आपकी जो घंटी वाली साउंड है वो हमें मिल पाती है। तो अब बताते हैं Chola bronze statue were made use this lost wax technique. जो आपके चोला के यहाँ पे ब्रॉन्ज स्टैचू स्टैचू बनाए जाते थे वो आपकी किस टेक्निक से बनाते थे, वो लोग लोस्ट वैक्स की जो आपकी टेक्निक थी उससे। First an image was made of the wax, this was covered with clay and Allowed to dry. अब यहाँ पे बताते हैं कि भाई सबसे पहले तो आपकी एक फ़ोटो बनाई जाती थी, आई मीन इमेज बनाई जाती थी आपकी वैक्स की, जिसको क्या किया जाता है फिर बाद में क्ले के साथ में उसको कवर कर लिया जाता था। अब क्ले आपको, वैक्स आपको पता होगा यहाँ पे आपका मोम होता है, ठीक है। और फिर क्या किया जाता था, उसको बाद में सूखने के लिए रख दिया जाता था, ठीक है। उसके बाद वो लोग क्या करते थे कि भाई जो आपका यहाँ पे हीट उसको थोड़ा गर्म कर लिया और फिर उसमें एक थोड़ा सा यहाँ पे होल कर दिया। अब वो होल किस लिए किया कि जो आपका मेटल है उसको वो पिघला के उसके अंदर यहाँ पे डाल दे। The molten wax was drained out through this holes, then molten metals was poured into the clay mould through the holes. Once the metal cooled and the solidified, the clay covered was carefully removed and the image was cleaned and the polished. अब यहाँ पे बेसिकली आप सभी को क्या बात बताते हैं, मैं एक बार उसको यहाँ पे आपको थोड़ा फिगर की हेल्प से समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो अब यार मानो हमें बनानी है एक मोमबत्ती, तो हम सबसे मोमबत्ती तो नहीं बनाएंगे, काम करते हैं भाई हमें बनाना है भाई कुछ भी, आई मीन ऐसा कुछ यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाना है, ठीक है। तो वो लोग क्या करेंगे भाई, इसको मोम का बना लेंगे। अब यार मोम का कोई पुतला बनाना बहुत आसान रहता है। तो मोम का बनाने के बाद फिर वो क्या करेंगे, इसके चारों तरफ में यहाँ पे क्ले लगा देंगे। अब क्ले लगाने के बाद क्या होगा, ये तो मानो आपका मोम था, इसके ऊपर लग चुकी है आपकी क्ले और यहाँ पे कर दिया थोड़ा सा इन लोगों ने छेद। अब इसको बाद में क्या करेंगे, यहाँ पे फायर की हेल्प से, यहाँ पे आग की हेल्प से इसको हीट कर देंगे। अगर वो हीट करेंगे तो आपको पता है कि जब गर्म होता है तो जो आपका मोम होता है वो पिघल जाता है। अब ये ऊपर का तो आपका यहाँ पे मिट्टी तो नहीं पिघलेगी, आपका जो मोम है वो पिघल के यहाँ से बाहर निकल जाएगा। तो अब यह जो आपका ये अंदर से था वो क्या हो चुका है, खाली हो चुका है, जो कि हम ये राउंड स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे बना रहे थे। अब ये खाली होने के बाद आपको पता है कुछ ऐसा यहाँ पे रह जाएगा और जो होल था वो तो यहाँ पे एज इट इज़ यहाँ पे रहेगा, और जो आपका मेटल होता है अगर उसको बहुत ज़्यादा हम हीट कर देते हैं तो आपको पता है वो हमारा पिघल जाता है। तो पिघलने के बाद हमने क्या किया, अपने मेटल को यहाँ पे भर दिया, ठीक है। फिर उसको सूखने के लिए यहाँ पे रख दिया। जैसे आपका मेटल यहाँ पे सूख के हार्ड हो जाता है, फिर हम फटाफट से इस क्ले को यहाँ से ऊपर से रिमूव कर देते हैं और फाइनली हमें क्या मिल जाता है, हमारा स्कल्पचर कुछ इस टाइप का गाइस, ठीक है। आप उसको यहाँ पे डिटेल के अंदर देख सकते हैं। और सबसे यही आपकी जो टेक्निक थी, जो लोस्ट वैक्स की टेक्निक थी, उस टाइम पे यूज़ की जाती थी। तो अब आपको बताता है what do you think were the advantage of using this technique. तो इस टेक्निक को यूज़ करने के क्या क्या आपके यहाँ पे फ़ायदे रहते होंगे, आप इनके बारे में भी सोचिए और हमको भी यहाँ पे कमेंट करके बताइए। अब ये जो पिक्चर है ये है आपकी कृष्ण भगवान की, किसकी जो आपका कालिया सांप था ना यहाँ पे, उसको यहाँ पे उसके ऊपर डांस करते हुए बेसिकली उसको यहाँ पे हराते हुए। तो चलो यार अब आगे बात करते हैं। बाकी मेरे को लगता है कि यहाँ पे भी आपको यही बात बता रहा है, the bronze statue of the Krishna subduing the serpent demon Kaliya, और बताते हैं जो आपका कालिया डेमन था उसको यहाँ पे हराते हुए आपकी कृष्ण भगवान की यहाँ पे इमेज शो कर रखी है, ठीक है। तो यार फटाफट से चलो यार गाइज अब आगे समझ लेते हैं। तो कहता है temple authorities use their wealth to finance trade and banking. Gradually a large number of priest workers, artisans, trader etcetera settled near the temple to cater To its need and those of the pilgrims. अब यहाँ पे आप सभी को बताते हैं कि भाई जो भी आपके मंदिर होते थे और जितनी भी उनकी यहाँ पे कमाई होती थी वो सभी यहाँ पे जो आपके ट्रेड हो गया, बैंकिंग हो गया, इन सभी को भी देखते थे। अब यहाँ पे बताते हैं कि भाई साथ में जो आपका धीरे धीरे क्या हुआ, जो आपके ब्राह्मण लोग थे, वर्कर थे, आर्टिस्ट लोग थे, वो यहाँ पे आपके मंदिरों के आसपास रहना उन लोगों ने स्टार्ट कर दिया। किस लिए रहना स्टार्ट कर दिया भाई? मंदिर की देखभाल के लिए और साथ में जो भी लोग यहाँ पे घूमने आते हैं उनकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए। थस ग्रू टेम्पल टाउन्स, और इसी तरीके से जो आपके टेम्पल टाउन्स थे यहाँ पे बढ़ते चले गए। Towns emerge around the temple such as those of the Bhilaswamin, आपका बिलास और Vidisha in the Madhya Pradesh and the Somnath in Gujarat. Other important temple towns including the Kanchipuram and the Madurai in the Tamil Nadu and the Tirupati in the Andhra Pradesh. अब यहाँ पे आपको कुछ यहाँ पे टेम्पल टाउन्स के नाम बता रहे हैं और बता रहे हैं कि भाई आपके मंदिर के आसपास ही ये टाउन आपके धीरे धीरे स्टार्ट हुए थे बनना और अब बहुत बड़े बन चुके हैं, तो इसको हम कहते हैं आपके टेम्पल टाउन्स, ठीक है। तो अब आपको आगे कहता है pilgrimage centres also slowly developed into the township. और जो यहाँ पे आपके पिलग्रिमेज सेंटर थे वो भी धीरे धीरे क्या हो गए आपके टाउनशिप के अंदर यहाँ पे तब्दील होना स्टार्ट हो गए। अब कहते हैं वृंदावन जो कि आपका उत्तर प्रदेश के अंदर है और जो आपका तिरुवनमलाई तमिलनाडु के अंदर है, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल हैं इन दोनों टाउन्स के, ठीक है। अब बताता है जो आपका अजमेर राजस्थान के अंदर है वो कैपिटल सिटी थी आपकी किन की, चौहान के राजाओं की, चौहान राजाओं की आपकी ट्वेल्थ सेंचुरी के अंदर। इस बात को तो आप यहाँ पे जानते ही होंगे। And later became the Subah headquarters under the Mughals, और बाद में वो आपको सुबह का यहाँ पे हेडक्वार्टर्स बन जाता है आपके मुगल पीरियड के अंदर। It provide an excellent example of the religion coexistency, और ये हमें सबसे अच्छे एग्जाम्पल यहाँ पे प्रोवाइड करता है किसका, कि भाई यहाँ पे दो दो टाइप के आपके राजा आए, आई मीन दो दो टाइप के यहाँ पे धर्म हमें देखने को मिले और दोनों एक साथ यहाँ पे रहे। जैसे कि आपका ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती था, दी सेलिब्रेट सूफी सूफी सेंट, और ये क्या था आपका एक सूफी सेंट था, इसने बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे सेलिब्रेट की, इसके बारे में हम जानने वाले हैं चैप्टर नंबर एट के बारे में। और कहते हैं who settled there in the twelfth century, और ये आपका ट्वेल्थ सेंचुरी में कहाँ पे आ जाता है, आपके अजमेर के अंदर आ जाता है। और क्या करता है, attract devotees from the all creeds. Near Ajmer is a lake Pushkar which was attracted pilgrimage from the ancient time. अब यहाँ पे बताते हैं कि भाई फिर क्या होता है, बहुत दूर दूर से लोग आते हैं इस संत की यहाँ पे बात सुनने के लिए। वैसे जो आपका अजमेर है वहाँ पे आपकी पुष्कर नाम की एक लेक है जो काफ़ी दूर दूर से लोगों को अपनी तरफ यहाँ पे अट्रैक्ट करती है। तो अब आपको कहते हैं यहाँ पे make a list of towns in your district and try to classify their administrative centres और are the temple pilgrimage centre. कि आप एक काम करो, जिस भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर आप रहते हो वहाँ के छोटे मोटे कस्बों को आप देखो और पता लगाने की कोशिश करो कि भाई ये जितने भी कस्बे हैं क्या ये आपके टेम्पल टाउन हैं या फिर क्या है आपके एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर्स हैं, ठीक है। तो यार ये आपका होमवर्क है, आप मेरे को यहाँ पे इंस्टाग्राम के ऊपर इसको करके सेंड कर सकते हैं, आपको उसका लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन के अंदर देखने को मिल जाएगा। बाकी माय फ्रेंड्स हम इसके साथ अपने चैप्टर को यहाँ पे आई मीन इस पार्ट को यहाँ पे एंड करते हैं और नेक्स्ट पार्ट की वीडियो भी आप सभी को बहुत जल्दी देखने को मिल जाएगी। तो उसको सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में पक्का फैला देना जिससे यार वो भी घर बैठे बैठे स्टडी कर पाएँ। तो आपसे मिलती हैं अगली वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।